दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ IRCTC एप्लीकेशन से train ticket book कैसे किया जाता है। ट्रेन टिकट को बुक करने के लिए IRCTC एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे। पहले आपको यहाँ पे अकाउंट बनाना पड़ेगा। अगर आपका IRCTC में अकाउंट नहीं है तो उस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें मैंने बताया है किस तरह से आप IRCTC में अकाउंट बना सकते हैं। उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेन का टिकट बुक करने के लिए ट्रेन पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बुक टिकट पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रॉम और टू है। फ्रॉम का मतलब ये है आप किस स्टेशन से कहाँ तक आप जाना चाहते हैं। तो चलिए फ्रॉम में जहाँ से आप जाना चाहते हैं उस स्टेशन का आप नाम यहाँ पे टाइप कर देंगे। तो यहाँ पे हम बरौनी जंक्शन टाइप कर लिए। उसके बाद टू में हम कर देंगे अहमदाबाद। तो अहमदाबाद जंक्शन हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए। इसके बाद क्लास में ऑल रहने दीजिएगा और कोटा में जनरल रहने दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको डेट सेलेक्ट करना है, किस डेट में आपको सफ़र करना है। तो चलिए हम यहाँ पे डेट अपना सेलेक्ट कर लेते हैं। डेट सेलेक्ट करने के बाद ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं सर्च ट्रेन, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जो भी आप स्टेशन सेलेक्ट किए हैं उस रूट में जितने भी ट्रेन चलते होंगे सारा का लिस्ट यहाँ पे आ जाएंगे। जो मैंने अभी सर्च किया है उस रूट में भी एक ही ट्रेन है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका ट्रेन का नाम भी आ जाएगा और ट्रेन का नंबर भी आ जाएगा और कितने बजे ट्रेन आपके स्टेशन से रवाना होगी जहाँ से आप ट्रेन में चढ़ना चाहते हैं और कितने बजे ट्रेन पहुँचाएगा वो भी टाइम यहाँ पे दिखाया गया और कितने घंटे में आपका सफ़र होगा वो भी यहाँ पे दिखाया गया है। इसके बाद ट्रेन किस किस दिन को चलती है ये भी यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे टू एस मिलता है, स्लीपर मिलता है, थ्री ए मिलता है। तो यहाँ पे रिफ्रेश करके आप यहाँ पे सीट देख सकते हैं कि अवेलेबल है या नहीं। तो यहाँ पे रिफ्रेश पे हम क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं टू एस में नॉट अवेलेबल, यानी कि सीट नहीं है। तो चलिए हम यहाँ पे स्लीपर में देखते हैं। स्लीपर का शॉर्ट नेम होता है एस एल। तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं छः जनवरी को यहाँ पे अवेलेबल है एक सौ बयालीस सीट स्लीपर में। अगर थ्री ए में आप सफ़र करना चाहते हैं थ्री ए पे क्लिक करेंगे तो थ्री ए में करीब दो सौ बाईस सीटें हैं और आठ जनवरी को दो सौ तीस सीटें हैं। इस तरह से आप यहाँ पे डेट वाइज भी यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद आप टू ए में सफ़र करना चाहते हैं तो टू ए पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको सीट दिखाए जाएंगे। तो जिसमें आप सफ़र करना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए हम स्लीपर में सफ़र करना चाहते हैं तो स्लीपर पे यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना आपका टिकट का रुपया लगेगा जो सफ़र करना चाहेंगे आप, आठ सौ पाँच रुपया। तो आप यहाँ पे पैसेंजर डिटेल्स पे आपको क्लिक कर देना है और ऐसा करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद ऐड न्यू पे आप क्लिक करेंगे तो पैसेंजर का डिटेल्स यहाँ पे आपको इंटर करना है। तो चलिए ऐड न्यू पे हम क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे नाम, उसके बाद एज, उसके बाद जेंडर यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद नेशनलिटी में इंडिया रहने दीजिएगा। उसके बाद बर्थ प्रेफरेंस, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पे लोअर में सफ़र करना चाहते हैं या मिडिल में या अपर में या साइड लोअर में। तो जब आप ट्रेन में सफ़र किए होंगे तो आपको पता होगा लोअर और मिडिल और अपर के बारे में। तो चलिए हम यहाँ पे अपर पे सिलेक्ट कर देते हैं। पैसेंजर डिटेल्स इंटर करने के बाद ऐड पैसेंजर पे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं पैसेंजर का डिटेल्स ऐड हो चुका है। अगर आपके साथ कोई और सफ़र कर रहा है उसका भी टिकट बनाना चाहते हैं तो ऐड न्यू पे आप क्लिक करेंगे। पैसेंजर का नाम, पैसेंजर का एज, पैसेंजर का मेल फीमेल पैसेंजर आप ऐड कर सकते हैं और एक ही पीएनआर नंबर में उसका ट्रेन टिकट भी आप बुक कर सकते हैं। सिर्फ हम अपना ही टिकट बुक करें इसीलिए हम एक ही व्यक्ति का यहाँ पे नाम सेलेक्ट कर रहे हैं। इसके बाद रिव्यू जर्नी डिटेल्स पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद यहाँ पे आपको एक रिव्यू दिखाया जाएगा। ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं इस बॉक्स में आपको इंटर कर देना है। कैप्चा इंटर करने के बाद टिकट का दाम दिखाया जाएगा तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे। टिकट फी आप यहाँ पे देख सकते हैं आठ सौ पाँच रुपया है। उसके बाद ट्रेवल इंश्योरेंस आप यहाँ पे देख सकते हैं जीरो पॉइंट पैंतीस पैसा है, लेकिन जीएसटी के साथ यहाँ पे लिया गया है। उसके बाद कन्वीनियंस फी आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑफ जीएसटी सत्रह रुपया सत्तर पैसा। इसके बाद टोटल अमाउंट आपका बन जाता है आठ सौ तेईस रुपया। इसके बाद यहाँ पे अगर आप टिकट बुकिंग करना चाहते हैं तो प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे मेक पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा जिनसे आप पेमेंट कर सकते हैं ट्रेन टिकट बुक करने के लिए। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से भी, नेट बैंकिंग से भी पेमेंट कर सकते हैं और यूपीआई के थ्रू भी कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे डेबिट कार्ड पे और इसके बाद यहाँ पे कार्ड नंबर, उसके बाद यहाँ पे मंथ और एक्सपायरी ईयर यहाँ पे इंटर करेंगे, सीवीवी यहाँ पे इंटर करेंगे, कार्ड में जो नाम है वो यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद पे नाउ पे क्लिक कर देंगे। जो आपके खाते में मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद मेक पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। ओटीपी इंटर करने के बाद मेक पेमेंट पे आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको वेट करना है, तो आपका जो है ट्रेन टिकट जो है बुक हो जाएगा सक्सेसफुली। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा टिकट जो है बुक हो चुका है और यहाँ पे टिकट अवेलेबल था तो यहाँ पे कंफर्म भी हो चुका है। कोच नंबर एस फाइव मिला है और बर्थ पैंतीस मिला है और बर्थ अपर मिला है। कोच का मतलब हुआ एस फाइव का, तो ये ट्रेन का जो है डिब्बा नंबर हुआ। उसके बाद बर्थ नंबर जो हुआ आपका सीट नंबर हुआ। उसके बाद यहाँ पे अपर लोअर ये आपका अपर हुआ। तो यहाँ से आपको पीएनआर नंबर भी मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं पीएनआर नंबर और, और यहाँ से ट्रेन टिकट को डाउनलोड भी आप यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ से किसी को आप शेयर भी कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। इसके बाद यहाँ पे माई ट्रांजैक्शन में आपको यहाँ पे आ जाना है। आने के बाद यहाँ पे जो भी आपने टिकट बुक किया होगा तो माई बुकिंग वाले ऑप्शन पे आपको शो करेगा। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अपकमिंग जर्नी के लिए जो भी आपने ट्रेन टिकट बुक किया है वो यहाँ पे दिखाएगा। यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे इस टिकट के ऊपर। अगर आपको इस ट्रेन टिकट को कैंसिल करना है तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे देख सकते हैं कैंसिल टिकट के ऊपर आप क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ पे टिकट कैंसिल भी यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जिस भी पैसेंजर का आपने टिकट कैंसिल करना है तो वो यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद कैंसिल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपका ट्रेन टिकट कैंसिल हो जाएगा और आपका जो है पैसा लगा है ट्रेन टिकट बुक करने में वो आपका रिफंड वापस आ जाएगा। तो इस तरह से आप जो है ट्रेन टिकट को बुक कर सकते हैं।
अगर आप ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं तो आधार कार्ड साथ में लेके चलें।
और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं।